गेट यानी graduate aptitude test in engineering. Full form पढ़कर हमको लगा कि इसे केवल इंजीनियर ही दे सकते हैं। क्या आपको भी ऐसा ही लगता है? चलिए आज हम गेट के बारे में आपके कुछ डाउट्स क्लियर कर देते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है फातिमा ज़हरा और आप देख रहे हैं Rangroot. गेट आपके लिए देश के टॉप इंस्टीट्यूट में एडमिशन का दरवाज़ा खोलता है। गेट क्वालिफाई करके आप देश की टॉप सरकारी और प्राइवेट कंपनियों में जॉब भी पा सकते हैं। पढ़ाई के साथ साथ कई सारे स्कॉलरशिप के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। आज हम आपको इन्हीं सब के बारे में बताएंगे। हम आपको बताएंगे कि गेट क्या है, इसे करने के क्या फ़ायदे हैं, कहाँ मिलता है एडमिशन। सबसे पहले जानते हैं कि गेट एग्जाम क्या है। गेट यानी graduate aptitude test in engineering. GATE एक राष्ट्रीय स्तर का एप्टीट्यूड टेस्ट है, यानी इसके जरिए योग्यता की परीक्षा ली जाती है। इसके आधार पर पोस्ट ग्रेजुएट इंजीनियरिंग और साइंस विषयों में दाखिला मिलता है। गेट 2022 कुल 29 सब्जेक्ट के लिए आयोजित किया गया था। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस यानी IISc Bengaluru और 7 IIT बारी बारी से मिलकर इस एग्जाम को कराते हैं। ये IIT हैं खड़गपुर, दिल्ली, गुवाहाटी, बॉम्बे, कानपुर और मद्रास। 2022 में ये परीक्षा आईआईटी खड़गपुर ने आयोजित कराई थी। 2023 में आईआईटी कानपुर की ओर से गेट की परीक्षा आयोजित की जाएगी। गेट आयोजित करने, रिजल्ट और सारे मैनेजमेंट के लिए एक बोर्ड बनाया गया है जिसे नेशनल कोऑर्डिनेशन बोर्ड कहते हैं। ये शिक्षा मंत्रालय में हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंतर्गत आती है। आईआईटी खड़गपुर की नोटिफिकेशन के मुताबिक ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने engineering, technology, architecture, science, arts stream में अंडर ग्रेजुएट डिग्री कोर्स पूरी कर ली है या तीसरे साल में है, वो गेट 2022 की परीक्षा दे सकते हैं। इस एग्ज़ाम की वैलिडिटी 3 साल की होती है और ये 100 नंबर का कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होता है। इसमें 65 सवाल पूछे जाते हैं। एग्ज़ाम में नेगेटिव मार्किंग होती है। सभी स्ट्रीम में जनरल एप्टीट्यूड वाला सेक्शन कॉमन होता है और बाकी सब्जेक्ट के हिसाब से पेपर होता है। पहले इस एग्ज़ाम को सिर्फ भारतीय छात्र ही दे सकते थे, लेकिन अब इंटरनेशनल स्टूडेंट के दाखिले के लिए ये एग्ज़ाम कुछ सालों से दूसरे देशों में भी होने लगा है, जैसे कि बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, इथोपिया, अरब अमीरात, ताकि इस देशों के छात्र भी भारत के कॉलेजों में दाखिला ले सकें। किन क्षेत्रों में बना सकते हैं करियर? अब बात करते हैं उन क्षेत्रों की जहां गेट क्लियर करने के बाद आप अपना करियर बना सकते हैं।
पहला है मास्टर। गेट का एग्जाम देने के बाद आप कई सारे संस्थानों में मास्टर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक अच्छे गेट स्कोर के साथ आप आईआईटी जैसे इंजीनियरिंग संस्थानों में एमटेक कर सकते हैं। गेट क्वालिफाई करने के बाद अगर आप कहीं एडमिशन लेते हैं तो फाइनेंशियल एड भी मिलते हैं। दूसरा है पीएसयू में नौकरी। गेट क्लियर कर आप पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग यानी सार्वजनिक क्षेत्र की सरकारी कंपनियों में भी नौकरी पा सकते हैं। गेट क्वालिफाई करने के बाद स्टूडेंट के पास BHEL, IOCL, ONGC, NTPC जैसे 200 से अधिक PSU में नौकरी पाने का अवसर होता है। ग्रुप ए लेवल की नौकरी केंद्र सरकार गेट स्कोर के जरिए ग्रुप ए लेवल के कई पदों पर सीधी भर्ती करती है, जैसे senior field officer, senior research officer वगैरह। गेट स्कोर के आधार पर भारत सरकार के कई विभागों में नौकरी भी मिलती है। तीसरा है मैनेजमेंट में PG diploma. National Institute of Industrial Engineering post graduate diploma in management study में कई तरह के कोर्स ऑफर करता है, जैसे कि post graduate diploma in industrial engineering, post graduate diploma in manufacturing management, post graduate diploma in project management. In courses में क्वालिफाई होने के लिए कैंडिडेट के पास इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी ग्रेजुएशन लेवल पर 60% और गेट क्वालिफाई होना चाहिए। इसके अलावा आपके पास रिसर्च और डेवलपमेंट में भी नौकरी के अवसर हैं। चौथा है, अगर आप एकेडमिक में करियर बनाना चाहते हैं तो गेट के जरिए मास्टर और उसके बाद पीएचडी के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं उनकी कि गेट एग्जाम के लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए। गेट एग्जाम देने के लिए आपका ग्रेजुएट होना ज़रूरी है। अलग अलग कोर्सेज के लिए अलग अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है। इस परीक्षा को देने के लिए कोई एज लिमिट नहीं है। ग्रेजुएशन के बाद आप किसी भी उम्र तक इस परीक्षा को कई बार दे सकते हैं। गेट एग्जाम के लिए आप आवेदन गेट के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर कर सकते हैं। इस परीक्षा के लिए आवेदन अगस्त के आखिरी सप्ताह में शुरू होता है और सितंबर के आखिरी सप्ताह तक इस परीक्षा के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। अब ये जान लेते हैं कि गेट क्लियर करने के बाद आपको कहां-कहां एडमिशन मिल सकता है। गेट क्लियर करने के बाद आप आईआईटी, एनआईटी में दाखिला ले सकते हैं। इसके अलावा आईआईएससी स्टेट कॉलेज भी गेट का स्कोर एक्सेप्ट करते हैं। अब ये जान लेते हैं कि आखिर 2023 में कब गेट का एग्जाम होगा। जो स्टूडेंट गेट के लिए अगले साल अप्लाई करना चाहते हैं वो आईआईटी कानपुर के द्वारा जारी किए गए गेट 2023 का स्केड्यूल देख सकते हैं, क्योंकि 2023 में गेट परीक्षा का आयोजन आईआईटी कानपुर करेगा। 2023 में सितंबर के पहले हफ्ते में रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू हो जाएगा। एग्जाम 4, 5, 11 और 12 फरवरी 2023 को होगा। कैंडिडेट एग्जाम के बारे में और ज़्यादा जानने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट gate.iitk.ac.in पर देख सकते हैं। पिछले साल 2022 में आईआईटी खड़गपुर ने गेट ऑर्गेनाइज कराया था। जाते जाते एक और बात, सीबीएसई ने रिजल्ट जारी कर दिए हैं। इससे जुड़े सारे अपडेट आप हमारी वेबसाइट और चैनल पर देख सकते हैं। ये बताना बिल्कुल ना भूलें। ये एपिसोड आपको कैसा लगा हमें बताएं, और हाँ, आप अगले एपिसोड में क्या देखना चाहेंगे ये भी बताएं। सुझाव और सवाल दोनों हमें लिख भेजिए rangroot@lallantop.com पर। और हाँ, हम आपके लिए एक नया चैनल भी लेकर आए हैं Rangroot नाम से, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शुक्रिया।